नमस्कार दर्शिकों मैं दिप्यक खुबरे और आप देख रहे जे टीवी भारे आईए रुख करते आज के मुखे समाचा रुखियों नीमच पवित्र सावन के अधिक मास के कावड यात्रा और भगवान भुले नात का जल से अविशे करने का बहुत बड़ा महत्व है बताते हैं कि इस से कई गुनाफल मिलता है इसी मानेता को लेकर क्रिशना नगर के रहवासी आज कावड यात्रा लेकर कॉलोनी से रेलवे स्टेशन होते हुए कि लेश्वर महादेव मंदिर पहुचे जिसमें महिला फुरूश और छोटे छोटे बच्चे भी कावड यात्रा में शामिल हुए और कावड यात्रा में सबको आकरशित किया कि छोटे छोटे बच्चे शुपारवती और बजलंग बली का रूप धारण कर कावड यात्रा में आगे आगे चल रहे थे कावड यात्रा कृष्णा नगर से कलेश्वर मंदिर पर पहुशने के बाद सभी भक्तों ने देवो के देव भगवान महादेव भोले नात का जल से अभिशेक किया जल चला रहे हैं पर यह पहला अवसर है आपका प्लोणी की मैईलाओं का और किस्ण अगर मंदिर कमेटी हुशने का हदिक स्वागेश करती है और उनका सेयोग करती है अब तक महेश शर्मा और किस्ण अगर मंदिर समिती वर्डेक्शन पर जलावी शेक का कारिका मुनियाप रखा गया है कलेसर महादेव पर कश्ण अखर पर करते हैं पर बहुत ही बढ़िया आनंद का महस्तों है और बहुत ही अच्छा उजन है आई ऑगी इतने सहांदा करे का में बहुत अच्छा इन्होंने संखर किया और अच्छे से कलेकम को समपर कर राएं है एक है कवर्ड पर आई ये किस्टानओर से पिबहें सिह क्लेशन माहादेव मंदिर पर पता है मैं बोल्टियू प्रेशन अगर मंदगीर से क्लेशन महादेव और हमारी कावड यात्र आई है और सारी लेडिसों का सयोग और हमारे अदेव जो सारी पोलोनी के जैन्टों का सयोग से हम लोग यहां तक सोचे और महादेव की क्रपा से हमारी जल भी शेखे और फिर यहां पर क्या करा आप क्या नाम है आपका अविका शर्मा